अस्सलामुअलैकुम एंड welcome back. कैसी है मेरी प्यारी यूट्यूब की फैमिली? उम्मीद है सब ठीक होंगे, खुश होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हैं। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि जब आप लाइक करते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। आज सुबह सुबह जो है जैसे ही मैं नाश्ता बनाने लगी तो मैंने सोचा मैं व्लॉग का स्टार्ट कर लेती हूँ, क्योंकि वैसे तो नाश्ता बनाने की बहुत जल्दी होती है। तो मैं आपने देखा पिछले कुछ दिनों से जो है व्लॉग नाश्ते से बिल्कुल भी स्टार्ट नहीं कर रही, क्योंकि सुबह सुबह शावीर ने भी किटा जाना होता है तो फिर ना बड़ी जल्दी जल्दी होती है कि जल्दी से नाश्ता बन जाए और जल्दी से उसे तैयार करके, उसे तैयार करना भी बड़ा टास्क होता है ना। तो खैर उसने तो आज भी किटा जाना था, लेकिन आज चूँकि हस्बैंड को छुट्टी थी तो मैंने सोचा कि आराम से जो है वो नाश्ता बन जाए। तो यहाँ पे मैं पराठे बना रही थी, क्योंकि मैंने हस्बैंड को बोला कि आप शावीर को जो है वो बाथ वगैरह करवा दें, तो जो भी उसका है सुबह को उसे तैयार कर दें। तो यहाँ पे मैं पराठे बना रही थी, लेकिन थोड़ी देर के <laughs> बाद ही ना जब मैं पराठे वगैरह बना चुकी तो शावीर जो है वो बिल्कुल भी नहीं था पापा से तैयार हो रहा। वो कह रहा था कि नहीं मामा ही आके करे मुझे। तो फिर यहाँ पे हस्बैंड कहते हैं कि मैं चलो तुम्हारी हेल्प करता हूँ, चाय वगैरह डाल देता हूँ, तो सारा नाश्ता वगैरह टेबल पे लगाता हूँ। और मैंने फिर शावीर को जल्दी जल्दी से ना तैयार किया। सुबह बड़ी मुश्किल से तैयार होता है ना, कभी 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 ना वो बड़ा ही अच्छा बच्चा बन के जल्दी से तैयार हो जाता है, और कभी कभी इतना तंग करता है ना कि ना <laughs> सच में इतना ज़्यादा ना गुस्सा भी आने लग जाता है। खैर यहाँ पे हम नाश्ता करने लगे हैं और उसके बाद शावीर को हमने किटा छोड़ा, क्योंकि आज बहुत से काम थे करने वाले। तो हमने शावीर को ज़ाहिर है वो किटा नहीं था जा रहा क्योंकि पापा घर थे, तो हमने उसे बोला कि पापा भी काम पे जा रहे हैं, तो इसलिए फिर वो चला गया ना। तो ये पार्सल काफ़ी दिनों से आया हुआ था, तो बिल्कुल भी हिम्मत नहीं थी हो रही कि हम इसे ओपन करें, क्योंकि इसे जब ओपन करना था तो फिर ज़ाहिर है इसे जोड़ना भी था, तो इसे जोड़ना जो है वो बहुत बड़ा टास्क होता था। लेकिन आज मैंने हस्बैंड से कहा कि ज़ाहिर आपको छुट्टी है तो टाइम हमारे पास काफ़ी है, शावीर भी घर पे नहीं है ना, सबसे जो मेन रीज़न है, क्योंकि शावीर घर पे होना वो हर चीज़ में फिर आपको पता है आगे आगे आ जाता है, वो कहता है कि मैं ही खोलूँगा, मैं ही खोलूँगा, सारा कुछ मैं करूँगा। तो फिर बड़ा ना टाइम जो है वो चीज़ें मुश्किल हो जाती हैं हमारे लिए मैनेज करना ना। तो यहाँ पे अभी वो घर पे नहीं था तो हमने सोचा चलो हमने ये जोड़ लेते हैं। अच्छा ये मैंने मंगवाया था बेबी के ना कपड़े रखने के लिए, मैंने सोचा कि ना एक मंगवा लेती हूँ मैं, लेकिन ये जैसे तस्वीर में नज़र आ रहा था ना वैसा, हालांकि उस वक्त मेरे हस्बैंड ने मुझे बोला भी है कि चेक कर लो कि ये कितना साइज़ होगा, लेकिन ना मैं चीज़ें जब रखती हूँ ना तो फिर भूल ही जाती हूँ, मैं इतनी संभाल देती हूँ ना कि फिर वो मुझे मिलती ही नहीं है। तो वो जो फीता सा होता है ना जिससे नाप किया जाता है कि चीज़ कितनी है, वो ही नहीं था मुझे मिल रहा। मैंने काफ़ी ढूंढा लेकिन नहीं था मिल रहा। तो मेरे हस्बैंड कहते हैं किधर रख दिया, मैंने कहा पता नहीं, रखा तो मैंने कहीं संभाल के था लेकिन पता नहीं किधर है। तो चलो ठीक ही होगा साइज़ क्योंकि देखने में अच्छा लग रहा है, लेकिन ठीक है चलो मैं अभी जब जुड़ेगा मैं आपको दिखा दूँगी, लेकिन बहुत छोटा था तो, लेकिन चलो अभी गुजारे के लिए हो जाएगा, फिर बाद में देखी जाएगी क्या करना है। और ये देखिए ये इसके पास एक, इसके साथ जो है वो एक पेपर नहीं बल्कि पूरी बुक आई थी, यहाँ पे हम देख रहे थे।
इतना ज़्यादा इसका ना काम था। तो लेकिन अभी हम दोनों चलो मिल के जो है वो साथ में ना कर लेंगे। ये थोड़ा थोड़ा काम भी ना बहुत ज़्यादा हो जाता है, एक एक पीस को जोड़ना और फिर ना ठीक तरीके से जोड़ना। कुछ पीसेस तो ऐसे होते हैं जो गलत लग जाते हैं, फिर दोबारा से उन्हें खोलो, दोबारा से उन्हें करो, तो ये ना काफ़ी टाइम जो है ना इस पर लग जाता है। और हमें आज और भी बहुत से काम थे शावीर के लिए ना आ, कुछ चीज़ें लानी थी, वो भी मैं आपको ना आगे दिखाती हूँ। खैर यहाँ पे हम एक एक जो ज़ाहिर है उन्होंने दिया हुआ है कि पहले ये वाला आप ऐसे करें ऐसे करें, फिर ज़ाहिर है इसे फ़ॉलो करना पड़ता है। अगर आप इसे फ़ॉलो करेंगे फिर जल्दी से आपका काम जो है ना वो इजीली हो जाता है। यहाँ पे ना मेरे हाथ पता नहीं क्यों इतने काम रहे थे, मुझे समझ नहीं थी आ रही ना। तो मैं जो कर रही थी ना तो वो <laughs> वो मुझसे ऐसे हाथ ज़ाहिर है मेरे एकदम से काम पे तो वो टेढ़ा हुआ तो ज़ाहिर है वो यहाँ से थोड़ा सा टूट गया था। तो फिर मेरे हस्बैंड कहते हैं कि तुम ना मुझे लगता है कि तुम्हें आराम की ज़रूरत है, तुम बैठ जाओ मैं खुद ही कर लेता हूँ। तो फिर ऐसे ही हो रहा था आज ना, थोड़ा बहुत ही मैं हेल्प कर रही थी, ज़्यादा ज़ाहिर नहीं थी कर रही। तो यहाँ पे ये देखें ये खड़ा तो हो गया था, बस ज़्यादा काम जो था ना वो हो गया था, बस अब इसे फ़िक्स ही करना था। और फ़िक्स करने के बाद जो इसकी फ़ाइनल <laughs> लुक होगी वो मैं आपको दिखा दूँगी। ये ना बहुत ही छोटे छोटे इसके दराज थे ना, मैं आगे आगे चल के आपको दिखाती भी हूँ। हालांकि जब मैंने ये ऑर्डर किया था ना तो मुझे ये था कि बड़े बड़े दराज होंगे। ये देखें ये ना छोटा सा था, बिल्कुल छोटू सा <laughs> इसके बिल्कुल छोटे छोटे दराज थे। लेकिन चलो बेबी के कपड़े जो हैं वो आ जाएंगे इसमें। मैंने इस हिसाब से मंगवाया था कि ताकि डायपर वगैरह, वाइप्स वगैरह, ऐसी सारी चीज़ें जितनी भी होती हैं ना बेबी की, वो सारी चीज़ें इसमें आ जाए ना। लेकिन ये देखें ये दराज बिल्कुल छोटे हैं, इतने छोटे हैं कि इनमें सिर्फ आप सॉक्स वगैरह या कोई टोपी वगैरह, छोटी मोटी कोई चीज़ें जो है ना वो आप बच्चों की रख सकते हैं ना। तो ये बिल्कुल छोटा, बिल्कुल ही छोटा सा है ना, तो लेकिन चलो गुजारे के लिए ये हो ही जाएगा ना, क्योंकि ये वापस भी नहीं था ना हो सकता, क्योंकि इसे आए हुए भी ना पहले तो जब ये उन्होंने डिलीवर करना था तो वहाँ पे इतना उन्होंने टाइम लगा दिया उन्होंने। हालांकि मैं उस दिन घर पे थी जिस दिन ये डिलीवर होना था, लेकिन उन्होंने पता नहीं क्या वजह हुई तो उन्होंने घर में डिलीवर नहीं किया। तो वहाँ से लाने में हमें काफ़ी दिन लग गए, फिर घर आके ये काफ़ी दिन पड़ा रहा, तो फिर ज़ाहिर टाइम वो ज़्यादा हो गया था, तो उसकी वजह से हम ज़ाहिर से वापस भी नहीं थे कर सकते। तो फिर वैसे भी हस्बैंड कह रहे थे कि ये इतना भारी है, जितना भी है ना अब <laughs> इसके साथ फ़िलहाल ये गुजारा करो, उसके बाद जो है फिर देख लेंगे। ज़ाहिर है जैसे जैसे बच्चे बड़े होते हैं फिर तो वैसे भी आपको चीज़ें ज़ाहिर है नहीं लेनी पड़ती हैं। अच्छा उसके बाद हम गए थे बाहर, मैंने बहुत ज़्यादा वीडियो नहीं थी बनाई, बस मैंने सोचा कि जल्दी से चीज़ें लेके ना वापस चलें, क्योंकि शावीर के को भी लेने जाना था ना। शावीर के लिए ये कस्ट्यूम लेने असल में हम गए थे बाहर, क्योंकि शाविर जो है ना ये आगे इसका ये आ रहा है, एक फेस्टिवल आ रहा है ना, तो उसके लिए ये चाहिए था ना। अभी उसमें है तो काफ़ी टाइम, वो फरवरी में होता है, लेकिन ये जो कस्ट्यूम होते हैं ना, पिछले साल भी ऐसा हुआ था कि ख़त्म हो गए थे, हमें पता ही नहीं था। पिछली बार ज़ाहिर हमारा फ़र्स्ट टाइम था ना, तो ख़त्म हो गए थे। तो इस बार हमने <laughs> जैसे ही वो आए, हम देख रहे थे कि कब आएंगे कब आएंगे। मैं ऑनलाइन में चेक कर रही थी, तो जैसे ही ये आए तो उसी दिन जाके ना मैंने हस्बैंड के साथ जो है वो मैंने मैं ये ले आई हूँ। मैंने कहा कि दो तीन वीक पहले ला के घर में रखना ठीक होता है, बजाय इसके कि आखिर में आप टेंशन में आ जाएं। पिछले साल ऐसे हुआ था ना कि बहुत ज़्यादा फिर वो प्रॉब्लम हमें फ़ेस करनी पड़ी, क्योंकि इस पर सारे बच्चों ने पहना होता है, फिर अगर ये बच्चा ज़ाहिर आपका ना पहने तो फिर नहीं सही लगता ना। तो फिर शावीर को वैसे भी पुलिस <laughs> वाले जो हैं वो अच्छे लगते हैं, तो इसके लिए फिर वही कस्ट्यूम लिए है। वो बहुत खुश हो रहा था उसे देख के। और ये आज के आज ना का मेरा सारा व्लॉग जो है वो पार्सल में और शॉपिंग में गुजर गया। यहाँ पे ये एक और पार्सल आया हुआ था, तो यहाँ पे हम माँ बेटे में जो है वो बहस चल रही थी। हमेशा की तरह शावीर कह रहा है कि उसने पार्सल खोलना है, तो जब ये मैं पार्सल खोल रही थी, साथ में मैं अपने हस्बैंड से कह भी रही थी कि शुक्र है हमने वो जो दराज सा था वो पहले जोड़ लिया शावीर के आने से पहले, वरना इसने तो हमें नहीं था जोड़ने देना, बहुत ज़्यादा टाइम लगा देना था। यहाँ पे ये देखिए एक छोटा सा पार्सल मैंने खोलना था और यहाँ पे भी ये इतना तंग कर रहा था कि मुझे दो मुझे दो, मैं जो है वो खोलता हूँ। ये मैंने मंगवाए हैं हेडफोन, जो कि पिछले चार पाँच महीने में मैं तकरीबन पाँच सात तो मंगवा चुकी हूँ। जो मंगवाती हूँ शावीर ना मुंह में ऐसे डाल के क्रिच करके ना तोड़ देता है, तो अब तो मैं इससे बचा के रखूँगी। हस्बैंड भी कह रहे थे कि अब अब यार ही बार अब और नहीं आर्डर करने कि तुम पिछले महीनों में इतने ज़्यादा मंगवा चुकी हो। तो मेरा मसला ये है कि मुझे ना फ़ोन सुनने की इनके साथ आदत हो गई है, तो इनके बगैर मेरे से अब फ़ोन जो है वो कान से लगाया नहीं जाता, तो फिर इसलिए ज़ाहिर है मैंने <laughs> मंगवाए हैं। तो अभी तो ज़ाहिर है शावीर से संभाल के रखूँगी। अच्छा, कुछ तो वैसे शावीर ने तोड़े हैं, कुछ अच्छे भी नहीं थे निकले, जैसे जो टीमों वाले थे वो भी बिल्कुल नहीं थे अच्छे निकले, तो वो हर बाद में शावीर ने तोड़ भी दिए थे, लेकिन वो अच्छे भी नहीं थे, उनकी बैटरी बहुत जल्दी जो है वो ख़त्म होती थी। एक मैंने इधर से लिए थे मीडिया मार्केट से, वो भी नहीं थे अच्छे। तो ये मैंने सबसे पहले जो है ना ये मंगवाए थे ऑनलाइन, शायद किसी व्लॉग में मैंने शेयर भी किया था, कुछ माह पहले मंगवाए थे। तो ये जो थे वो बहुत अच्छे थे, लेकिन यह है कि ये शावीर एक तो गुम हो गया था, दूसरा शावीर ने मुंह में डाल के ना तोड़ दिया था। तो अभी मैंने यही वापस से मंगवाए हैं जो सबसे पहले मंगवाए थे ना, क्योंकि इनकी बैटरी टाइमिंग जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छी है, दो दो दिन तक नहीं ना ख़त्म होती और अच्छे से आवाज़ भी ना अच्छे से आती है। तो अभी मैं शावीर से <laughs> बहुत ज़्यादा संभाल के रखूँगी ताकि कुछ टाइम तो एटलीस्ट दो चार महीने तो गुजरे ना। हर ये वाले ना बहुत अच्छे हैं, तो क्योंकि ये पहले मैंने यूज़ किए हुए हैं। तो यहाँ पे बस मैं अपना <laughs> व्लॉग जो है वो एंड करती हूँ। मेरी और शावीर की लड़ाई तो ऐसे ही रहेगी। तो आप अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ कल एक नए व्लॉग में। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।